सवे भवन्तु सुखिन। स्वाध्याय ज्ञानार्जन आत्मनिरीक्षण। भाग आठ। लेख का उद्देश्य साक्षी दृष्टा भाव से ज्ञान के अनुसार सत्कर्म करने के लिए प्रेरित करना है। स्वाध्याय और अस्तेय। जो अस्तेय यानी कि पर पदार्थ की आकांक्षा नहीं रखना तथा धर्मपूर्वक कार्य करते हुए अर्थ यानी धन का अर्जन करना और धर्मपूर्वक उस धन का सदुपयोग करना। जिन मनुष्यों का मन पर पदार्थों के प्रति आसक्त होता है, ऐसे मनुष्य साक्षी भाव के अभाव में कामी, क्रोधी, लोभी, मोही, द्वेषी, अहंकारी ही बने रहते हैं और ऐसे मनुष्य स्वाध्याय की बार बार उपेक्षा करते रहते हैं। लोभी मनुष्य स्तेय के विचारों में डूबे रहते हैं कि किस तरह से जर, जोरू, जमीन आदि हासिल की जाए। ऐसे मनुष्य स्वाध्याय भी करते हैं तो बदले में धन, दौलत, मान, ऐश्वर्य की प्राप्ति के लिए करते हैं और ऐसे मनुष्यों के लिए धर्म गौण हो जाता है, बार बार ज्ञान का उल्लंघन करते हैं। स्वाध्याय का फल तभी मिल सकता है जब कामना रहित होकर अस्तेय का पुनर्तः पालन किया जाए। जिसके मन में स्तेय का भाव है, ऐसा मनुष्य कदापि एक सच्चा स्वाध्याय नहीं हो सकता है, क्योंकि सच्चा स्वाध्याय देव स्वरूप बन जाता है। यदि संभव हो तो परहित भी करता है। अतः उस गुरुओं के भी गुरु परमात्मा ने महापुरुषों की वाणी के माध्यम से समझाया है कि यदि गृहस्थ हैं तो धर्मपूर्वक स्वयं के श्रम से अर्जित किए गए धन से जीवन यापन करना चाहिए। यदि अधर्मपूर्वक अर्जित किए गए धन से भोजन ग्रहण किया जाता है तो उसका खामियाजा स्वाध्याय को भी भुगतना ही पड़ता है। इस संबंध में एक कथा है। एक साधु किसी वन में वृक्ष के नीचे कुटिया बनाकर रहते थे। साधु की कीर्ति के कारण राजा ने साधु को अपना गुरु बना लिया और जिद करके साधु को महल में रहने के लिए ले आए। साधु को महल में रहते हुए लगभग तीन महीने का समय व्यतीत हो गया। एक दिन रानी स्नान करने के पश्चात अपना हार वहीं भूल गई। कुछ देर बाद साधु जी वहां स्नान करने आए तो उन्होंने हार को देखा और उनका मन डावाडोल हो गया और उन्होंने हार उठाया और विशाल वन की ओर चले गए। रानी को हार की याद आई तो स्नानागार में दिखवाया, लेकिन हार नहीं मिला। फिर पता किया कि उनके बाद स्नानागार में कौन गया था। पता चला साधु जी गए थे। साधु जी को ढूंढा गया, लेकिन साधु महल में नहीं मिले।
राजा ने साधु को ढूँढने के लिए सैनिक भेज दिए। उधर साधु महाराज ऐसे रास्ते से गए थे जहाँ से बहुत कम लोग आते जाते थे। वे थककर एक पेड़ के नीचे बैठ गए। भूख लगने पर कुछ कंदमूल तोड़कर खाए। कंदमूल दस्तावर थे और कंदमूल खाने से उनको दस्त हो गए। रात भर उनका पेट साफ होता रहा। सुबह होने पर साधु के मन में यह विचार आया कि तूने ऐसा क्यों किया। साधु ने स्वयं को धिक्कारा और पुनः महल की तरफ चल दिया। रास्ते में सिपाही मिले और साधु को पकड़ने के लिए आगे बढ़े तो साधु ने कहा कि मैं स्वयं ही हार लौटाने महाराज के पास जा रहा हूँ, मुझे पकड़ने की आवश्यकता नहीं है। यह हार मेरे किसी काम का नहीं है। साधु ने राजा को हार लौटाया तो राजा ने कहा कि साधु जी, आप यह हार लौटा ही रहे हो तो फिर आपने इस हार को क्यों चुराया था? साधु ने उत्तर दिया, महाराज, तीन महीने तक आपका अन्न खाने से मेरा मन मलिन हो गया था, लेकिन दस्त लगने से आपका वह अन्न शरीर से बाहर निकलने के बाद मुझे मेरी गलती का एहसास हुआ। लगातार माइनस नौ।